नमस्का स्वागत है आपका न्यू सिस्टी नाइन में मैं हूँ आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और बोपाल की शहजनाबाद इलाके में रहने वाला अमान नामा की यूअक 14 जून 2023 को घर से अचानक लापता हो गया वह तीन महीने बाद बेसु धालत में खंड़ुआ के एक धाबे पर मिल गया उसकी गुमशुद की जियारपी थाने में दर्श थी परजन उसे लेकर बोपाल और एक निजे अस्पताल में बरती कराया जहां उसका उपचार चल रहा है लापता यूअक का एक वीडियो भी सामने आया जहां वहां जोड कर एक धाबे वाले से फोन लगाने की गुहार लगा रहा है धाबे वाले ने ही उसके परिजनों को कॉल करके बताया जिसके बाद उसके परिजन उसे लेने गए थे पेड़ित ने पुलिस को अभी पूरी तरह कुछ नहीं बताया बस इतना कहा कि बोपाली स्टेशन पर किसी ने उसकी आँखे बंद करके बेहोश कर दिया था जब वाहोश में आया तो एक रूम में था उसे हरदा में किसी ने अगवा कर या दिया था इसलिए मुझे याद नहीं कि मुझे रख्खा कहां गया था वहीं जी आर पी ठाना प्रभारी जहीर खान ने बताया कि अभी आमान पूरी तरह बोलने की हालत में नहीं हैं जो कुछ उसने बताया उसके अधार पर जाँच कर रहे हैं ठीक होने पर विस्तार स उसके बयान लेंगे और फिर आगे की कारिवाही करेंगे बता दे कि जब अमान लापता हुआ था तो डेलवे स्टेचन पर उसका सिस्टीवे फोटेच भी सामने आया था जिसमेवास सही सलामत जाते हुए दिख रहा है अब इस पूरे मामले में पुलिस बयानों के अधार प अमान फिलहाल जो है उसके परिवार द्वारा ही लाया कि हाँ से खंडबा के पास किसी धाबे वाले ने सुचना दी थी कि अमान यहाँ पर यह उसने कॉल कर भाया था तो जब अमान आया था तो उसका स्वास्त वार ठीक ही ता भी ग्रीन सीटी अस्पिटल में वो बर्ती क वो यही बताया कि तीन मेने से मिज़े कहीं रखा गया था एक्जैक्ली अभी पूरे सिट्वेशन क्लियर नी कर पा रहा है डॉक्टर से हमारी बात हुई थी अभी थोड़ा ब्यान देनी किस्तितीम आएगा तो पुरा गटनगरम पता चलेगा कि तीन मेने से वो कहाँ था क्या लग़ा पुर्यावी तक की जाजवाब को क्या लग़ा बात जिस्टों कुछ जाज पहले भी जियर भी थाने में हुई यह समंध में टेज भी प्राप किये गा हैं और कुछ टेक्निकल इंपूट भी है महाँ पर यह जो बताएगा अभी जब बुलिंग सिच्वेशन इस खबर पर आपकी क्या राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक के लिए धन्यवाद